हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सभी लोग अच्छे होंगे। आज से मैं आपकी जो kvs की psychology है और hpsc की जो psychology सीरीज है उसको मैं स्टार्ट कर रही हूँ। तो आप आज सबसे पहले जो kvs का चैप्टर नंबर वन है वो आप देख लेंगे। देखिए यहाँ पे chapterwise आपको फ्री क्लासेस मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, एक भी रुपया आपको नहीं देना है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करके जाएं, अपने वैल्यूएबल कमेंट यहाँ पर ज़रूर करें कि आपको समझ में आया है कि नहीं आया या फिर और कोई इंप्रूवमेंट आपको चाहिए। और चैनल को बिना सब्सक्राइब किए आप बिल्कुल भी मत जाइएगा। देखिए आपका क्या-क्या सिलेबस है मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। आज का जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ, आपके जो यूनिट नंबर वन है अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, यानी कि अधिगमकर्ता को समझना है। और अधिगमकर्ता यहाँ पे कौन है? आपके जो स्टूडेंट है जिनको आप पढ़ाएंगे वो आपके कौन है? अधिगमकर्ता है, ठीक है, लर्नर है। तो आज आपके साथ ये टॉपिक मैं डिस्कस करूँगी, concept of growth maturation and development, यानी कि विकास, सॉरी ये वृद्धि है, वृद्धि, परिपक्वता और विकास की अवधारणा, ठीक है। कल फिर मैं आपके साथ ये टॉपिक डिस्कस करूंगी। चलिए शुरू करते हैं। टॉपिक नंबर वन है आपका growth of concept of growth maturation and development, यानी कि वृद्धि, परिपक्वता और विकास की अवधारणा। अब आपको यहाँ पे ग्रोथ क्या होती है, मैचुरेशन क्या होता है, डेवलपमेंट क्या होता है, आप सभी को अच्छे से पता होना चाहिए। इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है ये आप सभी को अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। अब मैंने आपको यहाँ पे जो है नोट्स, अपने हैंड रिटन नोट्स से मैं आपको ये पढ़ा रही हूँ। तो आपको ये जो नोट्स है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर teaching goals नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे एज ए पीडीएफ मैं डाल दूँगी। तो जो लोग भी वहाँ पे नहीं जुड़े हैं आप वहाँ से जुड़ सकते हैं, ठीक है। लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में या फिर यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में भी लिंक है, ठीक है। तो सभी लोग वहाँ पे जुड़ जाइए और वहाँ पे मैं आपको सारी पीडीएफ वगैरह सेंड कर दूँगी, ठीक है, ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो। अब देखिए ग्रोथ क्या होता है, मैचुरेशन क्या होता है और डेवलपमेंट क्या होता है ना, इसको समझने से पहले ना एक एग्जाम्पल से करते हैं। उस एग्जाम्पल के थ्रू आप सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। आप सभी को पता है जब भी आर्मी में अगर किसी को जाना होता है तो उनको बहुत सारी चुनौतियों से पास होना होता है। सबसे पहले तो उनका एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उनसे मांगा जाता है। अब आप ये कहेंगे कि मैं यहाँ पे ये चीज़ें क्यों पढ़ा रही हूँ, क्योंकि ये चीज़ें मैं रिलेट करके पढ़ाऊंगी आपको ग्रोथ, मैचुरेशन और डेवलपमेंट को, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल की हेल्प से आपको पहले अच्छे से समझा देती हूँ। अब आप में से बहुत बहुत से कैंडिडेट होंगे जिनको ये ऑलरेडी पता है, भाई आप लोग पढ़ करके आए हुए हो, चाहे वो सी टेट हो चाहे एच टेट हो, बट फिर भी बहुत से ऐसे कैंडिडेट होंगे जो नहीं पढ़ रहे होंगे, जैसे जो पी जी टी से जा, से जा रहे हैं kvs में, ठीक है। तो आपको ये समझना ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आपको सारे कंसेप्ट यहाँ पे बहुत अच्छे समझ में आ जाएंगे। देखिए आर्मी में जब कोई जाता है, कोई सोल्जर बनने के लिए जाता है, तो सबसे पहले ना आपको पता है भाई रिक्वायरमेंट होती है, भाई आपकी उम्र कम से कम सेवनटीन से एटीन साल होनी चाहिए और या फिर आपकी इक्कीस से बाईस साल के बीच के ही बंदों को यहाँ पे आर्मी में लिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ मैंने इसलिए बताई है क्योंकि जो ग्रोथ होती है ना आपकी, अब इन्होंने ये क्यों नहीं कहा कि भाई कोई भी टेंथ पास प्लस बच्चा आ सकता है, कोई भी एट्थ पास प्लस बच्चा यहाँ पे आ सकता है, ये क्यों नहीं कहा इन्होंने? यही क्यों कहा कि भाई सत्रह से और इक्कीस बाईस साल तक के बच्चे जो है, जो जवान लड़के हैं वहाँ पे ये आर्मी में लिए जाएंगे। इसके पीछे क्या है? इसके पीछे एक रीज़न होता है, ठीक है।
क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं, जो छोटे लड़के होते हैं, उनकी ना तो ग्रोथ अच्छे से हुई होती है किस किस लेवल के लिए, आर्मी में जाने के लिए। क्योंकि आप सभी को पता है आर्मी में जो प्रॉपर यहाँ पे ट्रेनिंग होती है, प्रॉपर आप सब, आपका ना मानसिकता यहाँ पे ऐसी होनी चाहिए कि आपको किसकी देश की रक्षा यहाँ पे करनी है, ठीक है। तो आप इस चीज़ के लिए प्रॉपरली क्या हो, आपकी ग्रोथ हो अच्छे से, साथ ही साथ आप ना मैच्योर हो इस चीज़ के लिए। मैच्योरिटी का मतलब होता है कि आपको ना, आपके लिए क्या सही है क्या गलत है, आप चीज़ों को अच्छी तरह से समझने में सक्षम हो, वो क्या होती है, आपकी मैच्योरिटी होती है। तो यहाँ पे जो ग्रोथ होता है ना, वो आपका रिलेट करता है आपके बॉडी पार्ट से। किससे? बॉडी पार्ट से, यानी कि जो आपका फिजिकल स्ट्रक्चर होता है उससे रिलेट करता है आपकी ग्रोथ। इसको आप ऐसे समझिए, जैसे मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, कोई छोटा बच्चा है, उसके स्टार्टिंग से, उसके बर्थ से लेकर के और उसके जैसे ही वो आगे बढ़ना शुरू करता है, उसका जो ग्रोथ होता रहता है, ठीक है। सबसे पहले क्या उसके छोटे-छोटे हाथ पैर होते हैं, बिल्कुल इतनी इतनी से बिल्कुल छोटे-छोटे उसके हाथ पैर होते हैं, फिर धीरे-धीरे वो और थोड़े उसके हाथ पैर बड़े होते हैं, फिर जैसे और बड़ी स्टेज में जाएगा और उसके हाथ पैर बड़े हो जाएंगे, है ना। ऐसे ऐसे वो कहाँ अपनी एक मैक्सिमम स्टेज तक जाता है जहाँ पे उसकी मैक्सिमम जो है ग्रोथ होती है। तो ग्रोथ का मतलब होता है हमारी वो शारीरिक संरचना जो हमारी टाइम टू टाइम क्या होती रहती है, चेंज होती रहती है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया है एग्जाम्पल कि जब छोटे बच्चे होते हैं तो उनके हाथ पाँव छोटे होते हैं, उनका वेट कम होता है, ठीक है। तो जैसे जैसे वो बड़े होते हैं उनका जो वेट होता है वो भी क्या होता है, इंक्रीज होता रहता है। तो ये सब क्या है, ग्रोथ होता है। अब ग्रोथ जो होता है वो आपका मेज़र किया जा सकता है, ठीक है, मेज़र किया जा सकता है। भाई किसी बच्चे का कितना वेट है वो उस, आप मेज़र कर सकते हो, ठीक है, क्या उसकी हाइट है वो आप मेज़र कर सकते हो। तो ये क्या है, ग्रोथ में जाता है। मैच्योरिटी की अगर बात करूँ तो जब मैंने इसका एग्जाम्पल दिया आर्मी में सोल्जर बनने वाला जो एग्जाम्पल दिया, वो हमेशा सत्रह और बाईस साल के बीच में क्यों लेते हैं, क्योंकि ना जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जो छोटे लड़के होते हैं इससे कम उम्र के, वो इतने मैच्योर नहीं होते हैं कि वो जो हाई लेवल की जो ट्रेनिंग होती है वहाँ पे उनको क्या कर पाए, उनको सहन कर पाए, ठीक है। तो मैच्योरिटी वही, जैसे हम लोग सुनते हैं ना, भाई तुम इतने मैच्योर नहीं हो, जैसे कोई किसी को बोल दे, कोई फ्रेंड आपस में बोल दे कि ये कैसी बातें हैं, तो मैच्योरिटी वाली बात ही नहीं है ना। तो मैच्योरेशन का मतलब वही होता है परिपक्वता, जो आपकी हेरिडिटी से यानी कि अनुवांशिकता से यहाँ पे रिलेट करती है, ठीक है। अब यहाँ पे डेवलपमेंट जो होता है ना आपका, डेवलपमेंट वो ग्रोथ तो ग्रोथ प्लस मैचुरेशन से मिलकर के बनता है, यानी कि अगर किसी बच्चे की ग्रोथ हो रही है और अगर कोई बच्चा मैच्योर है तो उसका डेवलपमेंट ऑटोमेटिक हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रोथ प्लस मैचुरेशन और प्लस लर्निंग भी हम लोग इंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो इक्वेशन आपने याद रखना है कि जब किसी बच्चे का डेवलपमेंट हम देखते हैं तो उसमें क्या क्या आता है, उसमें उसकी ग्रोथ आती है, यानी कि उसकी जो वृद्धि है, ठीक है, उसकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है, जो बॉडी का शेप है वो सब आता है, फिजिकल स्ट्रक्चर उसका आता है, साथ ही उसकी मैच्योरिटी आती है जो कि हेरिडिटी से रिलेट करती है, और उसकी जो लर्निंग है वो आती है, ठीक है। भाई कोई बच्चा अगर ग्रोथ उसकी अच्छी है, अगर उसकी वो मैच्योर भी है तो लर्निंग तो ऑब्वियस सी बात है उसकी होएगी ना, वो सीख तो रहा ही होगा। और इन्हीं तीनों चीज़ों से मिल करके आपका क्या बनता है, आप का जो है विकास यहाँ पे होता है, यानी कि डेवलपमेंट, ठीक है। इतना यहाँ से समझ में आया आपको। अभी आप चलते हैं नीचे भी, इधर मैं क्या कहना चाह रही हूँ, जो नोट्स में हम चलते हैं। ग्रोथ क्या होता है, क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट होता है ग्रोथ, यानी कि मात्रात्मक पहलू होता है। क्वांटिटेटिव का मतलब होता है जिसको हम मेजर कर सकते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया है भाई, जो हाइट होती है, जो वेट होता है, वो सभी क्या है, हम लोग मेजर कर सकते हैं ना। तो ग्रोथ क्या है, आपकी बॉडी स्ट्रक्चर से रिलेट करता है, इसलिए ये क्वांटिटेटिव होती है, मेजर इसको किया जा सकता है। चेंज इन फिजिकल स्ट्रक्चर, आपकी भौतिक संरचना में जो परिवर्तन होता है, मतलब कोई बच्चा छोटा होता है फिर वो उसमें और वेट बढ़ता है, उसके जो बॉडी पार्ट्स है वो इंक्रीज होते हैं, ठीक है। जो भी स्टेजेस होती है वो सभी स्टेजेस में आपको आगे पढ़ाऊंगी, उसमें जो चेंजेस होते हैं वो सभी किस में आते हैं, वो आपके ग्रोथ में आते हैं। अब ग्रोथ क्या होती है, प्राइमरी स्टेप होता है डेवलपमेंट का। किसी बच्चे का अगर ग्रोथ ही नहीं हो रहा है, किसी बच्चे की अगर वृद्धि नहीं हो रही है, तो उसका डेवलपमेंट कहाँ से होगा। इसलिए जो डेवलपमेंट के लिए जो प्राइमरी स्टेप यानी कि प्राथमिक कदम होता है क्या, ग्रोथ, ठीक है। उसके बाद ये जो है लिमिटेड टू बॉडीली चेंज, ये हमारे शारीरिक परिवर्तन तक सीमित होता है। ग्रोथ आपका किससे रिलेट करता है, ओनली जो आपका फिजिक होता है, जो आपका बॉडी स्ट्रक्चर होता है ना, उसी से ही ये रिलेट करता है, ठीक है। तो ग्रोथ आपका क्या है, क्वांटिटेटिव होता है, केवल आपके फिजिकल स्ट्रक्चर तक ही सीमित होता है। अब कुछ डेफिनेशन है इनके बारे में जो आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। हरलोक इनके बारे में क्या कहती है, हरलोक मैडम कहती है change in size in proportion, disappearance of old features and acquisition of new ones. ये किसने कहा है, ये आपसे ना डायरेक्ट यहाँ पे ये लाइन उठा करके दे देंगे और आपसे ऑप्शन में पूछेंगे बताओ ये किसने कहा है। तो आपको ये डेफिनेशन पता होनी चाहिए। साइज में अगर यानी कि आकार में अगर परिवर्तन है, ठीक है, अनुपात में परिवर्तन है, डिसअपियरेंस ऑफ ओल्ड फीचर यानी कि जो पुराने जो फीचर है उसका गायब होना, और एक्विजिशन ऑफ न्यू वन और जो नए हैं उनका आना। जैसे जब प्यूबर्टी में क्या होता है, हमारे अंदर चेंजेस आते हैं ना, बॉडी के अंदर जो बॉयज़ और मेल होते हैं उनके उनके अंदर चेंजेस आते हैं, बॉयज़ और जो गर्ल्स होती हैं उनके अंदर चेंजेस आते हैं ना। जैसे बॉयज़ का क्या है, उनकी दाढ़ी वगैरह आती है, तो ये क्या है, एक्विजिशन ऑफ न्यू वन, तो ये क्या है, सब किस में आता है, ये आपके ग्रोथ में आता है, ठीक है। तो हरलोक ने किसके बारे में बताया, हरलोक ने ये डेफिनेशन दी है। उसके बाद बात करते हैं मैचुरेशन का। मैचुरेशन का मतलब क्या होता है, परिपक्वता। ये आपकी किससे रिलेट करती है, ये आपकी हेरिडिटी से रिलेट करती है, ठीक है, अनुवांशिकता से रिलेट करती है। अब मैचुरेशन का कॉन्सेप्ट किसने दिया था, आप सभी को अच्छे से पता होना चाहिए, ये एग्जाम में आ चुका है, अर्नोल्ड गैसेल ने। अर्नोल्ड गैसेल ने मैच्योरिटी का जो कंसेप्ट है सबसे पहले दिया था, ठीक है।
मैचुरेशन होता क्या है? मैचुरेशन क्या होता है ना, परिपक्वता वो होती है जो हमें इनेबल करती है, हमें योग्य बनाती है, किसी भी चीज़ को हम समझने में सक्षम हो, किसी भी चीज़ से हम डील करने में सक्षम हो, ठीक है। अगर आप किसी भी छोटे बच्चे को, अगर आप किसी भी छोटे बच्चे को आ, कोई बड़े बच्चे का काम अगर करने को दे, कोई है ना, जैसे मान लो आपने अपने कोई बच्चा है छोटा, सिर्फ वो कितना तीन साल का है, ठीक है, कोई ती, तीन साल का बच्चा है, और आप अगर उससे कहो कि चलो तुम ये टेंथ क्लास की बुक पढ़ के दिखाओ, ये ट्वेल्थ क्लास की बुक पढ़ के दिखाओ, तो वो है ही नहीं इतना मैच्योर जो इन चीज़ों को समझ पाएगा। तो मैच्योरिटी क्या होती है, आपकी हेरिडिटी से रिलेट करती है और आपका जो डेवलपमेंट है उसमें एक अहम रोल ये प्ले करती है, ठीक है। कोई अगर बच्चा मैच्योर ही नहीं हुआ है तो उसका डेवलपमेंट भी होना मुश्किल होता है। तो maturation is the one of the three process that play a central role in a person development along with growth and learning. ये वही चीज़ है जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि जो आपका डेवलपमेंट है उसके अंदर आपकी ग्रोथ आती है, आपका मैचुरेशन आता है और आपकी लर्निंग आती है। तो मैचुरेशन जो होता है ग्रोथ और लर्निंग के साथ साथ आपके डेवलपमेंट के लिए क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। विकास और सीखने के साथ साथ परिपक्वता तीन प्रक्रियाओं में से एक है जो किसी व्यक्ति के विकास में सेंट्रल यानी कि केंद्रीय भूमिका निभाती है। वही बात जो मैंने आपको ऊपर बताई है, ठीक है। Process of maturation almost get completed up to the stage of twenty five years. Maturation क्या होती है, एक एक लिमिट होती है, जैसे आपकी जो ग्रोथ होती है वो भी एक लिमिट तक होती है ना, ऐसे तो नहीं है ना कि आप थ्रू आउट your life आपकी जो ग्रोथ है वो बढ़ती रहती है। भाई आपकी जो हाइट वगैरह वो एक टाइम पर रुक जाती है ना, स्टॉप हो जाती है ना, तो ये क्या है, आपकी ग्रोथ है। तो ऐसे ही जो मैचुरेशन है ना वो आपका ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक ऑलमोस्ट क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। आपके अंदर कंप्लीट क्या हो जाती है, मैच्योरिटी आ जाती है, आप पूरी तरह से परिपक्व यहाँ पे हो जाते हो किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। तो परिपक्वता कब आ जाती है कि पच्चीस साल तक ज़्यादातर पूरी हो जाती है। उसके बाद है if a person is matured enough to learn a task only then he would be able to learn that work. भाई सीधी सी बात है कि अगर मैं इतना किसी भी काम को करने के लिए मैच्योर हूँ ही नहीं तो मैं उस काम को कैसे कर पाऊँगी। तो मतलब ये है कि डेवलपमेंट में मैच्योरिटी का एक अहम रोल होता है। अगर मेरे को कोई काम दिया जा रहा है, अगर उस तीन साल के बच्चे को इलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक्स अगर पढ़ने के लिए दे दी जाए तो वो है ही नहीं इतना मैच्योर, कहाँ से करेगा, है ना। तो वही सेम बात यहाँ पे मैंने बताई है। उसके बाद आता है आपका डेवलपमेंट क्या होता है। डेवलपमेंट मैंने आप सभी को बताया भाई डेवलपमेंट किससे, अगर आप मैच्योर हो, ग्रोथ प्लस मैच्योरिटी, आपकी अंदर जो है ग्रोथ अच्छे से हो रही है, आप पूरी तरह से मैच्योर हो और आपकी क्या लर्निंग हो रही है, तो वही क्या आपकी ऑल ओवर डेवलपमेंट होती है, ठीक है। अब जो ग्रोथ है वो तो रुक जाती है एक टाइम पे, लेकिन जो डेवलपमेंट है वो रुकती नहीं है। ग्रोथ आपकी क्वांटिटेटिव चेंज थी, लेकिन जो डेवलपमेंट है उसको मेज़र नहीं किया जा सकता। आपके अंदर क्या विकास हो रहा है, क्या आप उसको मेज़र कर सकते हो, नहीं कर सकते हो ना। जैसे मान लो आपका सोशल डेवलपमेंट है, है ना, सामाजिक जो विकास है, आप समाज के साथ अच्छे से घुल मिल पा रहे हैं, तो क्या आप इसको मेज़र कर सकते हो कि आप कितना कितना जो है समाज के साथ घुल रहे हो, क्या आप इसको ऐसे मेजर कर सकते हो? नहीं कर सकते हो ना। तो डेवलपमेंट क्या होता है आपका, क्वालिटेटिव चेंज होता है, ठीक है। अब क्वालिटेटिव चेंज के साथ साथ ना ये क्वांटिटेटिव भी होता है, यानी कि मात्रात्मक भी होता है, क्योंकि डेवलपमेंट में आपका क्या ग्रोथ भी आता है और मैचुरेशन और लर्निंग। तो ग्रोथ क्या होती है आपकी, ग्रोथ आपकी क्वांटिटेटिव होती है, ठीक है। तो जो डेवलपमेंट होता है वो क्वालिटेटिव तो होता ही है, साथ ही साथ क्वांटिटेटिव भी होता है। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट है concept of development is wider than growth, यानी कि जो विकास की अवधारणा वो वृद्धि की तुलना में क्या होती है, व्यापक होती है, अपने आप ही व्यापक होती है। कैसे? क्योंकि ग्रोथ क्या होती है वो स्टॉप हो जाती है एक टाइम पे, एक लिम, एक टाइम पे एक मैच्योरिटी आने पे एक ऐसी स्टेज आती है जहाँ पे आपकी हाइट वगैरह बढ़नी बंद हो जाती है। लेकिन डेवलपमेंट तो आपके जन्म से लेकर, यानी कि जन्म से लेकर के भी नहीं, बल्कि जो वोम होता है, ठीक है, माँ के गर्भ से लेके आपकी डेथ तक चलता रहता है डेवलपमेंट। तो डेवलपमेंट जो होती है एक वाइडर प्रोसेस होती है, एक व्यापक यहाँ पे प्रक्रिया होती है, ठीक है। Development does not stop on maturation, वही सेम बात है, डेवलपमेंट जो है, विकास जो है वो डेवलपमेंट यानी कि जो विकास है वो रुकता नहीं है, बल्कि क्या है, निरंतर चलता रहता है। ये ग्रोथ की तरह क्या स्टॉप नहीं होता है, बल्कि ये कैसी प्रोसेस होती है, ये कॉन्टिन्यूस यानी कि आप इसको कह सकते हो ये एक यूनिवर्सल यानी कि सार्वभौमिक प्रक्रिया होती है, ठीक है। एस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे भाई, जो विकास है उसके अपने पहलू होते हैं, फिजिकल यानी कि शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, और ये आपका मेंटल यानी कि कॉग्निटिव जिसको बोलते हैं, इंटेलेक्चुअल, इमोशनल, संवेगात्मक विकास और नैतिक विकास, इन सब में आता है, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ पे चलेंगे। अब बहुत डेफिनेशन है कुछ जो दी है डेवलपमेंट के बारे में, वो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। हरलोक क्या बोलती है, हरलोक कहती है कि जो डेवलपमेंट है वो does not limit with the growth. भाई जो विकास है वो ग्रोथ के, के साथ साथ ही लिमिट नहीं रहती। जैसे ग्रोथ होती है वो आपकी लिमिटेड होती है, आपकी एक टाइम पे क्या हो जाती है, स्टॉप हो जाती है। तो ये कहती हैं कि जो डेवलपमेंट है वो ग्रोथ की तरह लिमिटेड नहीं है, बल्कि क्या है, it is a combination of process and result, बल्कि ये एक प्रक्रिया होती है, एक प्रक्रिया और रिजल्ट का यानी कि परिणाम का क्या होती है, कॉम्बिनेशन होती है। यानी कि जो डेवलपमेंट होती है वो ग्रोथ के साथ तक ही लिमिट नहीं रह जाती है, बल्कि आगे तक चलती रहती है। Development bring forth new characteristics and abilities in individual, ये भी कौन कहते हैं, इसके बारे में भी हरलोक ने ही कहा। ये जो दोनों डेफिनेशन ये हरलोक ने ही दी है कि विकास किसी व्यक्ति में नई विशेषताएं योग्यताएं लेकर के आता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है।
डायग्राम के माध्यम से यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि देखिए कोई चेंज, चेंज यानी कि बदलाव, ठीक है। अब ग्रोथ क्या होती है वो आपकी मैंने बताई क्वांटिटेटिव होती है, यानी कि मात्रात्मक होती है जिसको आप मेजर कर सकते हो, और ये किसमें, साइज में, नंबर में, वेट में, ठीक है। तो ये क्या है, ग्रोथ होती है। जबकि जो डेवलपमेंट होता है वो क्वालिटेटिव भी होता है और क्वांटिटेटिव भी होता है, ठीक है। उसमें फिजिकल आते हैं, मेंटल, सोशल, इमोशनल डेवलपमेंट आप, आपके इसमें आते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब अंतर आपको पता होने चाहिए। वैसे मैं आप सब कुछ आपको ऊपर बता चुकी हूँ डिफरेंस क्या होता है ग्रोथ और डेवलपमेंट में। जो ग्रोथ होता है वो स्टॉप हो जाता है एक सर्टेन टाइम ऑफ पीरियड में, एक मैच्योरिटी के साथ आपकी ग्रोथ है वो क्या हो जाती है, स्टॉप हो जाती है। लेकिन जो डेवलपमेंट है वो माँ के गर्भ से लेकर, कहते हैं ना गर्भ से और आपकी कब्र तक, वो तो क्या चलती रहती है, यूनिवर्सल है, चलती रहती है। ग्रोथ होती है वो क्वांटिटेटिव होती है, जबकि डेवलपमेंट आपकी क्वालिटेटिव यानी कि गुणात्मक होती है। ग्रोथ जो होती है एक नैरो टर्म होती है, डेवलपमेंट एक वाइडर टर्म होती है। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ डेवलपमेंट क्या होता है, growth plus maturation plus learning होता है। अब ग्रोथ क्या होती है, डेवलपमेंट के अंदर आती है ना, है ना। तो ग्रोथ क्या है, इसका एक छोटा सा हिस्सा है। तो ये क्या है, ग्रोथ क्या है आपकी नैरो टर्म है, जबकि जो डेवलपमेंट है आपकी कैसी एक वाइडर टर्म है, ठीक है। अब ग्रोथ जो है वो लिमिटेड होती है किस तक, आपके फिजिकल एस्पेक्ट तक, आपके जो शारीरिक पहलू है वहीं तक ही लिमिट रहती है। जबकि जो डेवलपमेंट में आपके बहुत सारे पहलू आते हैं जिसमें आपका सामाजिक, मानसिक, शारीरिक और संवेगात्मक ये सब कुछ इसमें आता है। ग्रोथ को आप मेज़र कर सकते हो, ये क्वांटिटेटिव होता है, जबकि डेवलपमेंट को आप मेज़र नहीं कर सकते हो, बल्कि आप इसको एक्सेस कर सकते हो, यानी कि इसका जो है आंकलन आप कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो डेवलपमेंट है वो कितना हुआ है, किस लेवल तक हुआ है, कहाँ तक हुआ है, आप इसका आकलन कर सकते हो, भाई हुआ है नहीं हुआ है, बल्कि जबकि आप इसको मेज़र नहीं कर सकते हो, यानी कि माप नहीं सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ डिफरेंस था। आपको स्टेजेस देखिए, stages of human development, stages of human development यानी कि मानव विकास की अवस्थाएँ, ये सारी चीज़ें आपको hpsc में भी पढ़नी है। जो भी कैंडिडेट एचपीएससी की हैं, hpsc के हैं, उनको भी ये सारी चीज़ें पढ़नी है। मानव विकास की अवस्थाएँ, अब ये जो चीज़ है ना आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे इससे, इससे क्वेश्चन आते हैं। प्रीनेटल पीरियड होता है, प्रीनेटल पीरियड मतलब कोई भी जो इन, अ, अ, इंसान जन्म लेता है ना वो इन स्टेजेस से क्या होता है, गुजरता है, ठीक है। आप सभी इन स्टेजेस से गुजरे हो और अभी भी गुजर रहे हैं। प्रीनेटल पीरियड होता है जो आपका जन्म से पहले का काल होता है, जन्म पूर्व काल होता है, जो आपके टिल बर्थ तक का होता है, जब तक आपका जन्म ना हुआ हो, यानी कि आपका, आप जो हो अभी तक कहाँ हो, अपनी माँ के गर्भ में हो, तो वो क्या होता है, प्रीनेटल पीरियड होता है, ठीक है। सेकेंड स्टेज होता है इन्फेंसी, शैशवावस्था इसको बोलते हैं। किसी किसी बुक में आपने इन्फेंसी को सीधा पढ़ा होगा क्या, दो साल, जीरो से टू ईयर, ठीक है। लेकिन जो स्टैंडर्ड बुक होती है वो क्या बताती है, जो इन्फेंसी यानी जो शैशवावस्था होती है जीरो से दो वीक की होती है, और बेबीहुड यानी कि जो बाल्यावस्था होती है वो दो वीक से दो ईयर होता है। अगर आपको कहीं पे इन्फेंसी जीरो से टू ईयर अगर कहे तो वो भी ठीक ही होता है, ठीक है।
अर्ली चाइल्डहुड यहाँ पे बताया गया है पूर्व बाल्यावस्था दो से छः साल। अब यहाँ पे जो है मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे लिखी है, आपको ये अच्छे से याद करनी है। एग्जाम में न जाने कितनी बार आता है, आपसे पूछा जाता है बताओ टॉय एज कौन सी होती है, तो आप बताएंगे अर्ली चाइल्डहुड। अब अर्ली चाइल्डहुड को क्या बोलते हैं, इसको आप टॉय एज यानी कि खिलौनों की एज बोलते हैं, इमिटेटिव यानी कि नकल करने की इमेज बोलते हैं, क्वेश्चनिंग एज इसको इसको बोलते हैं। इसमें जो बच्चे होते हैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं किसी भी चीज़ को जानने के लिए। प्री स्कूल एज और प्ले एज इस स्टेज को बोला जाता है। इसमें जो बच्चे होते हैं वो सेल्फ सेंटर्ड होते हैं यानी कि आत्मकेंद्रित होते हैं, खुद में ही रहते हैं हमेशा, और ये किसी भी लैंग्वेज को लर्न करने का फास्टेस्ट पीरियड होता है। आपने नोम चोम्स्की के बारे में पढ़ा होगा ना, नोम चोम्स्की, वो क्या कहते हैं भाई, पाँच साल तक जो बच्चा है वो किसी भी लैंग्वेज को बहुत अच्छे से एक्वायर कर लेता है, क्योंकि उसके पास क्या होती है, एलएडी होती है, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होती है, जो उसको किसी भी लैंग्वेज को एक्वायर करने में क्या करती है, हेल्प करती है। इसीलिए ये वाली एज क्या है, फास्टेस्ट पीरियड है to learn language. Later childhood उत्तर बाल्यावस्था छः से बारह साल की होती है, जिसको आप गैंग एज, स्कूल एज और ट्रबलसम एज भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट आता है प्री एडोलेसेंस, जिसको पूर्व किशोरावस्था, ये ग्यारह से तेरह साल, एडोलेसेंस किशोरावस्था तेरह से सत्रह साल, और लेटर एडोलेसेंस उत्तर किशोरावस्था सत्रह से उन्नीस साल, ठीक है। अब ये जो है ना प्री एडोलेसेंस, एडोलेसेंस और लेटर एडोलेसेंस, इसको स्टेनली हॉल ने, किसने, स्टेनली हॉल, स्टेनली हॉल ने क्या बोला है, तूफान की अवस्था बोला है। तूफान की अवस्था यानी कि स्टॉर्म स्टेज इसको बोला है, तूफान की अवस्था, स्टॉर्म स्टेज। ऐसा क्यों बोला है, क्योंकि जनरली इस स्टेज में जो बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं, बस उनको जो है अपने आप में ही रहते हैं, थोड़ा सा दूसरों से क्या कोई मतलब नहीं होता है। ऐसे लगता है इनको कि जो दूसरे मतलब पेरेंट्स से ना थोड़े अलग थलग से रहने लगते हैं इस स्टेज में, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली जो होती है बड़े क्रूशियल होता है। अगर यहाँ पे सोशलाइजेशन बच्चे का अगर अच्छा हो जाए ना तो बच्चा एक पॉजिटिव लाइन की तरफ जा सकता है, और अगर यहाँ पर अगर बच्चे को सही से नहीं संभाला जाए तो हो सकता है वो इधर उधर भी जा सकता है। इसलिए इसको स्टॉर्म स्टेज बोला है किसने, स्टेनली हॉल ने, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें यहाँ पे याद रखनी है। अडल्टहुड प्रौढ़ावस्था की स्टेज होती है ट्वेंटी वन प्लस ईयर्स की होती है। उसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है relationship of development with learning, विकास का सीखने के साथ क्या संबंध होता है, ठीक है। अब इसमें आप देखेंगे early development is crucial for development for further development. ये कहता है कि जो पहले की जो विकास होता है ना, जो प्राथमिक विकास होता है वो बाद के विकास के लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्रूशियल होता है। क्यों होता है, मान लो अगर किसी बच्चे का स्टार्टिंग में कोई डेवलपमेंट हुआ ही नहीं, ठीक है, स्टार्टिंग में उसको कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ तो बाद में उसको डेवलपमेंट में बहुत दिक्कत आती है। जैसे मान लो कोई बच्चा है, उस उसका जो लैंग्वेज का डेवलपमेंट है उसके साथ किसी ने कोई वार्तालाप करी ही नहीं इतनी अच्छी तरीके से, या आप कह सकते हो भाई उसका जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो इतना अच्छे से नहीं हो पाया, तो बाद में उसको दिक्कत आएगी उस चीज़ को समझने में, ठीक है। तो यहाँ पे जो अर्ली डेवलपमेंट है वो बहुत ज़रूरी होता है बाद के डेवलपमेंट के लिए। लर्निंग जो होता है is development that comes from efforts and practice. भाई सीखना जो है ना, लर्निंग वो क्या है, डेवलपमेंट है जो बहुत सारे अभ्यास से और एफर्ट से आता है। लर्निंग जो होती है वो डेवलपमेंट को अफेक्ट करती है और जो डेवलपमेंट होता है वो लर्निंग को अफेक्ट करता है। दोनों क्या है, वाइस वर्सा होते हैं, दोनों ही एक दूसरे को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। अगर किसी का डेवलपमेंट हो रहा है तो उसकी लर्निंग ऑटोमेटिक हो रही है, और अगर किसी का सीखना यानी कि लर्निंग हो रहा है तो उसका डेवलपमेंट भी हो रहा है, ठीक है। तो ये था आपका जो मैंने आज टॉपिक कवर किया है। कल मैं आपका प्रिंसिपल करूंगी, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट आपके साथ डिस्कस करूंगी और आगे जो उसके चैलेंजेस वगैरह है वो सब भी आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो इस पूरे जो टॉपिक मैंने आपको पहले दिखाया था उसको मैं कोशिश करूंगी कि मैं इसको कंप्लीट ही कर दूँ, ठीक है, कल की वीडियो में। ये वाले जो टॉपिक है principle and debate of development और डेवलपमेंट टास्क एंड चैलेंजेस, इसको मैं कंप्लीट करने की कोशिश करूंगी। फिर ये वाला जो टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। आप जो है साथ साथ अपने नोट्स भी बना करके चले, ये पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, ठीक है। वीडियो पसंद आता तो आप इसको ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाए। Thank you, thanks for watching me.